एक बात नहीं समझ पा रहा हूँ कि पहले की सरकार की समय उनिस सु बासरट, उनिस सु पैसरट, उनिस सु पैसरट, उनिस सु बहतर की भिशन लडाईया हूँ देश पोलियो, प्लेक, हैजार, टीवी जैसी भैंकर महमारी की चपिट में आया लेकिन सभी का मुफ्त में लाज हुआ, मुफ्त में पुरे देश का दिका करन हुआ, लोगों ने उन सरकारों पर खरवों के घोटाले की आरुप लगाए कहा गया कि काला धन विदेशों में पेजा गया कथित भर्ष्टचार की खूब चर्चा रही, बावजूद इसके देश में बहुत सारे सरकारी कारखाने बग कंपनियां खड़ी भी सरकारी अस्वताल, सरकारी कॉलेज, सरकारी स्कूल बने, सरकारी नोकरियों में कोई कमी नहीं रही लोगों को नोकरियां दी गए जो व्यक्ति इंटरमेट्रिक पास कर जाता था, उसे घर से बलाकर नोकरियां दी गए तनखा में कोई कमी नहीं रही, भर्ता हर वर्ष लगातार बर्ता था, महिंगाई भर्ता एक सो एक्टिश पर्दिशत तक दिया गया सबसे अधिक वेतनमान में मिली, सरकारी करमचारियों को पेंशन दिया जाता था, देश के जीडिपी 10% से उपर थी आखिर तमाम गोडाले और प्रस्टचार से गिरी सरकारें या सब कैसे कर लेती थी, जो दिप्य महापुरिश की सरकार नहीं कर पा रही है जबकि वे वे देशों से काला धन वापस ले आए, नोट बंदी से भी देश का काला धन वापस आगया, GST से सरकारी खजाना भर गया आपाद कालीन परिस्तितियों के लिए रिजर्बेड में जमाप पैसा निकाल लिया गया फिर पता नहीं क्यों, 18-18 घंटे काम करने वाले प्रदान मंत्री के सामने सरकारी संपत्या बिक गई और दिब्य महापुरिश की सरकार नोकरियां वेतन बत्ते, पेंशन नहीं देकर किसान, मजदूर और आम नागरिकों को सिर्फ टेंशन ही दे रही है कोई युद्ध नहीं हुआ, GDP माइनस में चल रही है, सभी की नोकरियां चली गए, फिर भी उसाब ने सभी NGO, उद्योग पतियां और देश के नागरिकों से PM केरफंड में पैसा जमा करवा लिया उस पैसे से क्या कार हुआ, किसी को नहीं पता, देश में बड़ी अजीब स्तिती बनी है अगर कोई सवाल कर रहा है, तो उसको पाकिस्तानी या देश दो ही बुला जा रहा है मेरे खाल से उन युवाओं को तो अपकम से कम अपजाग जाना चाहिए